लास्ट वीडियो में आपने देखा कि एक अब्जेक्टिव बिजनस का होता है एकोनॉमिक अब्जेक्टिव जहां पे बिजनस कोशिश करती है पैसा कमाने की यानी प्रॉफिट करने की तो अब बात करते हैं वाई इस प्रॉफिट इंपॉर्टेंट इन बिजनस आप बोलो इन बिजनस ठीक है फटावट खतम करेंगे तब फर्स्ट वन सर्वाइवल अगर एक बिजनस है जो अभी अभी नहीं नहीं इस्टाबलिश हुई है तो उसको सबसे पहले तो सर्वाइव करना है यानि वो क्या कोशिश करेगा एक मार्केट स्टैंडिंग क्रियेट करने की वो ये कोशिश करेगा कि कॉम्पिटिटर्स उसको खा नहीं जाए ठीक है वो मार्केट में स्टैंड कर पाए सर्वाइव कर पाए तो सर्वाइव करने के लिए क्या चाहिए पैसा कहा से आएगा प्रॉफिट से आएगा सिंपल सेकेंड इस एक्सपांशन एन ग्रोथ अब सिंपल सी बात है देखो अगर आप रहते हो एक टू बेड्रूम हॉल किचन के फ्लाइट में और आपको शिफ्ट करना एक थ्री बेड्रूम हॉल किचन के फ्लाइट में उसके लिए आपको क्या चाहिए पैसा चाहिए सिमिलर्ली अगर आपके पास में एक फैक्टरी है जिसमें एक मशीन है अब आप सोचते हो कि मुझे दो मशीन करनी है क्या चाहिए पैसा चाहिए पैसा कहा से आता है प्रॉफिट से आता है और क्या तरीका बताओ तो कि बिजनेस कैसा चल रहा है यह बताने का और क्या तरीका होता है नुग टर्नोवर golden चलो नजर में तो आईगी बट हमें क्या देखना हमें देखना efficiency यानि आप कितने कम से कम पैसों में अपना काम कर रहे हो वो कैसे पता चलेगा first firm देखो आप वो 10 करोड का turnover करती है उसमें से 8 करोड का profit derive करती है यानि उसके सारे expenses से 2 करोड में पातम हो जाते हैं यह दूसरी firm को देखो ना 100 करोड रूपय का turnover है लेकिन इनके expenses उससे भी ज्यादा है तो efficiency क्या दिखाएगा आपको profit बताता है कि आपका business कितना efficiently work कर रहा है ठीक है next reward of bearing the risk business में हमने पढ़ा था कि एक element होता है risk का वो risk कभी भी आप चाहो तो घर पे छोड़के नहीं आ सकते वो रहेगा आपके पास में business में risk हमेशा होता है ठीक है लेकिन businessman को risk के सामने क्या मिलता है profit तबी कोई भी आदमी risk लेगा अगर profit ही नहीं होग है business में तो higher the risk higher the profit तो कोई भी businessman higher risk क्यों लेगा ताकि वो जादा से आदा profit कमा सके ठीक है the last point is helps to gain goodwill अब आप imagine कर लो दो company है वापस एक company जो पिछले 15 साल से profit earn कर रही है और एक company जो पिछले 15 साल से loss में है आप किसमें पैसा invest करोगे of course the first firm क्यों क्योंकि वो continuously profit earn कर रही है तो जो भी business या फिर जो भी organization जो भी company continuously profit earn करती है ना उसका एक goodwill आ जाता है market में goodwill मतलब reputation यानि लोग उसी business में पैसा invest करते हैं जो profitable होता है simple यह थे कुछ points जो हमें बताते हैं कि profit क्यों important है कोई भी business में कर दो